मिनिमम से मिनिमम प्राइस में दी जाए। बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर बैच फ्री कर दीजिए, बुक्स फ्री कर दीजिए। देखिए ये एक कल्पना है, एक मिथ है। एजुकेशन कभी भी फ्री नहीं हो सकती। एजुकेशन मिनिमम फी पे हो सकती है, कभी फ्री नहीं हो सकती। अगर कोई बंदा आपसे कह रहा है कि एजुकेशन बिल्कुल फ्री ले लीजिए, ये भी फ्री वो भी फ्री, तो वो बहुत बड़ा fraud है। उसके पीछे कुछ और ही उसका दिमाग।
एक छोटा सा चैनल ASPIRANT'S ABODE, जहां पे रोज मुश्किल से 100 बच्चे विजिट करते हैं करंट अफेयर की क्लास देखने के लिए। मुश्किल से डेली 100 कंप्लीट भी नहीं हो पाता है, ठीक है। और चैनल की मोनेटाइजेशन की अगर हम बात करें तो अभी मोनेटाइज नहीं है और आगे कई सालों तक मोनेटाइज होने की संभावना भी नहीं है, because that is not my aim. तो मैं fraud हूँ according to respected Gagan Pratap sir. अब आप सोच रहे होंगे यार इतने बड़े बड़े टीचर्स की बातों में मुझे बोलने का तो कोई तुक नहीं बनता क्योंकि मेरा तो बड़ा छोटा चैनल है, लेकिन मैं बोलूंगी, और मैं इसलिए बोलूंगी क्योंकि रिस्पेक्टेड गगन सर ने टीचर्स की बात की है। उनका जो सेंटेंस था आपने बहुत ही क्लियरली सुना होगा, वो क्लियर था कि वो सारे एजुकेटर, वो सारे टीचर जो फ्री में पढ़ाते हैं वो सारे fraud हैं, तो हम fraud हैं। सर थोड़ा सोच समझ के बोले होते तो बहुत अच्छा होता। और घमंड की चरम सीमा इतनी बढ़ गई है, इतनी बढ़ गई है कि खुद ही बता रहे हैं कि कहाँ से आए हैं, कैसी परिस्थिति से आए हैं, और वो सब कुछ भूल चुके हैं क्योंकि लाखों में सैलरी मिलने लगी है। और जब लाख में मिलने लगती है तो शायद इंसान अपना सब भूल जाता है और शायद एक सामान्य बुद्धि भी खो देता है कि उसे क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं बोलना चाहिए। खासकर इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे कितने सारे बच्चे, मुझे तो मुश्किल से 100 बच्चे डेली देखते होंगे, उन्हें कितने सारे बच्चे रोज देखते हैं और उनकी नज़र में ये टीचर्स की ये इज्जत बना रहे हैं। मैंने मैथ जहाँ से सीखी, मैं उनका नाम नहीं लूंगी यहाँ पे, वो fraud थे क्योंकि वो फ्री में पढ़ाए मुझे। मैं रीजनिंग की टीचर बनी क्योंकि मैंने रीजनिंग कहीं से पढ़ी थी, बहुत दिल से फ्री में पढ़ी थी, तो वो fraud थे जिनकी वजह से मैं रीजनिंग की टीचर बन के मैंने इतने सालों अर्न किया, ठीक है, वो fraud थे। भाई थोड़ा सोच समझ के बोला करिए, ठीक है। अगर आप कुछ भी कहीं भी पहुंच गए इसका मतलब ये नहीं आप कुछ भी बोले। किसी को fraud कहने से पहले आप अपने अंदर झांकिए कि आप क्या है, पहली बात। और शिक्षक शब्द की इज्जत रखिए। शिक्षक जो होता है ना, एक मर्यादा होती है, जो हमें लगता है आज के समय में जितने भी शिक्षक हैं, जितने भी टीचर हैं, सब भूल गए हैं उस मर्यादा को। टीचर का मतलब केवल ऑनलाइन आके कुछ भी बकबक करके पढ़ा के चले जाना नहीं होता है। टीचर का मतलब होता है एक दायरा मेंटेन करना, एक एग्जाम्पल सेट करना, ठीक है, एक आइडियल बनना अपने स्टूडेंट्स के लिए, अपने स्टूडेंट्स के सामने हमेशा सही एग्जाम्पल सेट करना। And what you guys are doing, आप बताओगे कौन fraud है कौन नहीं, लेकिन मैं आपके स्तर पे नहीं जाऊंगी। जब उनकी दूसरी video आई तो मुझे लगा कि शायद उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा, जो सेंटेंस उन्होंने बोला उसे वो वापस लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वहां पे वो अपनी teaching स्किल को दूसरे teaching स्किल से कंपेयर कर रहे हैं। वहां वो बता रहे हैं कि गधे भरे पड़े हैं यूट्यूब में। मेरा मतलब है सोचने वाली बात है सर। आपकी मैंने बहुत तारीफ सुनी, हालांकि मैंने आपकी कोई क्लास नहीं की क्योंकि मैं उस फील्ड में तैयारी करती नहीं हूँ, ठीक है, मुझे तैयारी करनी नहीं है तो मैं आपकी क्लास देखती नहीं हूँ, लेकिन मैंने तारीफ सुनी है आपकी। लेकिन आपने ऐसे सबको एक साइड से वाइप ऑफ करने की कोशिश की जो कि बिल्कुल मतलब एक्सेप्टेबल है ही नहीं किसी भी टीचर के लिए, खासकर उसके लिए जो दिल से पढ़ाता है, जो केवल इसलिए पढ़ाता है क्योंकि उसे पढ़ाना अच्छा लगता है। अपना चैनल है, मैं अपने शौक के लिए यहाँ पे आके पढ़ाती हूँ, लेकिन आपका ये कहना है कि सारे टीचर, तो सारे टीचर में तो मैं भी इंक्लूड हुई और मैं तो बोलूँगी कि सर सोच समझ के बोला करिए, ठीक है, कुछ भी मत बोल दीजिए। घमंड होता है, घमंड में इतना चूर होने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी संवेदना बनाए रखिए, बच्चों के लिए एग्जाम्पल सेट रखिए, ठीक है, एग्जाम्पल सेट करिए। उसको कहते नहीं कि टीचर के नाम पे कलंक मत बनिए, वरना जितना नाम और काम आपने किया है सब चूर होते हुए देर नहीं लगता है, ठीक है। तो ऊपर वाला है वो बनाता है तो वो बिगाड़ता भी है, तो ज़्यादा घमंड करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। और सब इसी में लगे हुए हैं, सब इसी में, मैं इन्हीं की बात नहीं कर रही हूँ, मैक्सिमम टीचर इसी में लगे हुए हैं। कोर्स लॉन्च करो, पेड कोर्स बेचो। मैं क्यों अलग हुई इतने सारे प्लेटफॉर्म से, मैं नाम नहीं लूँगी। हर प्लेटफॉर्म में जहाँ पे मैंने काम किया किसी और के लिए, चाहे मैंने किसी कंपनी के लिए काम किया, हर जगह एक ही प्रेशर बनाया जाता है कि आप पेड कोर्स बिकवाओ। हर जगह ये प्रेशर बनाया जाता है, चाहे वो कुछ भी हो, कोई भी प्लेटफॉर्म हो जहां मैंने काम किया है, हर जगह यही प्रेशर बनाया जाता है कि आप पेड कोर्स बिकवाइए। केवल एक संस्था थी जहां मैंने ऑफलाइन पढ़ाया, वहां से मुझे कभी ऐसा कोई प्रेशर नहीं मिला। वरना जब से यूट्यूब में आए हैं तब से जब भी मैंने किसी और चैनल के लिए काम किया है मुझे रेवेन्यू ही मिला है। ये बात सही है, तो सब उसी में लिप्त हैं, कोई यहाँ पे दूध का धुला नहीं है, ठीक है। सबका यही टारगेट होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को बेचो। और बताया क्या जाता है, और ये कमी आप बच्चों की भी है, ये आप बच्चों की भी कमी है, ध्यान से सुन लीजिए। आप लोगों को आजकल पढ़ाई से ज़्यादा मज़ा चाहिए, ठीक है, पढ़ाई से ज़्यादा आपको हंसना है क्लास में, पढ़ाई से ज़्यादा आपको इंटरटेन होना है क्लास में। आप लोगों की भी गलती है, आप लोगों की वजह से हम लोगों को ऊपर से कहा जाता है कि ज़्यादा पढ़ाइए मत, बच्चों को बस हंसाइए, बच्चों को बस बेवकूफ़ बनाइए। एंड जब हम पूछते हैं क्यों, तो यही आता है कि भाई ज़्यादा सीरियस क्लास में बच्चे नहीं पढ़ते, बहुत कम बच्चे आते हैं। जो क्लास में मज़ा ज़्यादा होता है, ये सर वो सर, धासु सर, फेंकू सर, है ना, और जहर सर, ये सब जो ऐसे क्लासेस में बच्चे ज़्यादा जाते हैं। सिंसियरिटी और सीरियस जहाँ पे है बंदा, वहाँ पे जाना ही नहीं चाहते। और तो गलती यहाँ पे बच्चों की भी है, आपकी वजह से ये सिनेरियो बदला है। तो आप लोग भी इसमें थोड़ा सा इसके बारे में सोचिए कि एग्जैक्टली आपको चाहिए क्या। आपको एक चीज़ पकड़ के तैयारी करके सिलेक्शन चाहिए, या आपको इसी कालचक्र में घूमते रहना है। और कई सारे बच्चे इसी कालचक्र में घूमते रहते हैं।
आपको टीचर से पढ़ना नहीं, आपको टीचर के एकदम पर्सनली संपर्क में आके उनसे बात करना है। आपको उस क्लास में नहीं जाना है जहाँ पे स्ट्रिक्टली पढ़ाया जा रहा है, जहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट पढ़ाई की बात होगी, क्लास खत्म हो जा रही है। आपको वहाँ पे जाना है जहाँ पे इनडायरेक्टली प्यार मोहब्बत की बातें पढ़ाई जाएं, जहाँ पे कोई ना कोई ऐसा है जिसके साथ आप लाइव चैट करते रहे। देखिए असलियत है, चुभेगी। और वहीं पे कुछ बच्चे होते हैं जो केवल पढ़ना चाहते हैं, उन्हें केवल पढ़ाई चाहिए, उन्हें जहाँ समझ में आता है वहाँ चले जाते हैं। फ्री और पेड मत देखिए, बल्कि मैं तो हमेशा कहती हूँ, मेरा जब पेड कोर्स लॉन्च हुआ तो मैंने बच्चों को कॉल करके कहा कि पेड कोर्स मत खरीदो, मैं जैसा फ्री में पढ़ाती हूँ वैसा ही पेड में पढ़ाऊंगी। पेड में मेरे अंदर कोई शक्तियाँ थोड़ी ना आ जाएंगी भाई। मेरा जो ज्ञान है, मेरी जो इच्छा शक्ति है एज अ टीचर, मैं जो सिखाना चाहती हूँ वो मैं फ्री में भी सिखाऊंगी, वो मैं पेड में भी सिखाऊंगी। मैं पेड कोर्स आज तक कभी अपना प्रमोट कर ही नहीं पाई, और केवल इसलिए नहीं प्रमोट कर पाई क्योंकि मुझे अंदर से नहीं फील होता था कि मैं बच्चों को कुछ अलग दे रही हूँ, क्योंकि मैं उतनी ही मेहनत फ्री क्लासेस में भी करती थी। मेरे फ्री क्लासेस में पढ़ाए हुए क्वेश्चन पेपर में आते हैं, तो मैं पेड क्यों उसको प्रमोट करूं? मैं पेड कभी ज़िंदगी में अगर लाई, मैं ये नहीं कह रही हूँ मैं नहीं लाऊंगी, अगर मैं कभी ज़िंदगी में लाई तो मैं केवल तभी लाऊंगी जब मुझे लगेगा कि मैं एक टारगेट बैच बना रही हूँ और मैं इतने बच्चों को सिलेक्शन दिला के ही रहूँगी। तो ये कहना कि जितने भी लोग फ्री में पढ़ाते हैं वो fraud है और जितने लोग पेड पढ़ाते हैं वो सिंसियर और जेन्युइन है, ठीक है। और दूसरी तरफ ये कहना कि जितने भी लोग हैं पढ़ा रहे हैं सब गधे भरे पड़े हैं, केवल आप ही एक इंसान हैं, आप ही एक टीचर हैं, आपको ही ईश्वर ने ज्ञान दिया है, तो ये सरासर गलत है, वो चाहे कोई भी कहे। जहाँ पे आप गलत हो और आपको पता है कि आप गलत हो, लेकिन क्योंकि आप घमंड में इतना चूर हो कि आपको अपनी गलती का एहसास नहीं है, सॉरी बोलने की बजाय आप प्रूव कर रहे हो कि मैं आपसे ज़्यादा क्वेश्चन कराता हूँ, जिसकी भी वो बात कर रहे हैं, मैं आपसे ज़्यादा पढ़ाता हूँ, मैं आपसे ज़्यादा ये करता हूँ, मैं आपसे ज़्यादा कोर्स बेचता हूँ। अरे शर्म करिए यार, शर्म करिए, ठीक है, शर्म करिए। मैं बहुत खुश और संतुष्ट हूँ कि मुझे डेली मेरी क्लास में केवल 10-11 लाइव बच्चे आते हैं और मैं सुकून की नींद सोती हूँ कि मेरी क्लास में 10 बच्चे आए। और इस ज़िंदगी में जहाँ एक बच्चा भी किसी पे भरोसा करे इतना मुश्किल है, मेरे पे 10 बच्चे भरोसा करते हैं, ठीक है। तो ये बेचना खरीदना पढ़ाई में मत लाइए तो बेहतर होगा, इसे अपने प्लेटफॉर्म तक सीमित रखिए, ठीक है। इसे और सबके ऊपर थोपने की और सबको एक टैग देने की कोई ज़रूरत नहीं है। शिक्षक शब्द का सम्मान करिए, ठीक है। जो भी पढ़ाता है उससे कोई अगर कुछ सीखता है तो वो उसका रिस्पेक्टेड, वो एक कहते हैं छवि बन जाती है, और आप उसे fraud का टैग दे रहे हैं। तो मेरी यही विनती है कि आप लोग प्लीज़ जितने भी लोग देख रहे हो, इन लोगों के चक्कर में मत पड़ो भाई। पढ़ना है इनसे तो पढ़ो और निकलो, लेकिन उनकी इन सब बकवास में पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बहुत ऊपर पहुंच गए हैं ये लोग, और अब इतने ऊपर पहुंच गए हैं कि इनकी बुद्धि हो गई है गायब और ये कुछ भी बक रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फिर बस इतना ही कहेंगे, हम ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे। हर्ट हुआ सुना तो मुझे बुरा लगा, मैंने आज ही ये video देखा, मैं ये सब देखती नहीं हूँ बकवास। आज ही ये video देखा और देखा तो कोई सही नहीं है। दो लोगों की बातें मैंने सुनी, दोनों की बातों में मुझे घमंड दिखा, दोनों में से मुझे कोई बहुत सही नहीं लगा, लेकिन एक बहुत ज़्यादा गलत है। और वो इसलिए गलत है क्योंकि उन्होंने सारा वर्ड, अगर वो ये कहते कि कुछ लोग fraud है तो चलता, ठीक है, लेकिन उन्होंने सबको इंक्लूड किया, सब में हर कोई आ जाता है। तो मेरा ये बोलना बनता है कि सर जी fraud नहीं है, ठीक है, पढ़ाना पसंद है, पढ़ाना अच्छा लगता है, इसलिए बिना पैसे के पढ़ा रहे हैं। जहाँ रेवेन्यू का टारगेट था वो प्लेटफॉर्म छोड़ के यहाँ पे आके पढ़ा रहे हैं, ठीक है। फिर से ऑफर मिला था, दोबारा वाला ऑफर छोड़ के यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। दोबारा ऑफर मिला था उसी इंस्टीट्यूट से जहाँ से मैंने इतना कमाया, वो ऑफर छोड़ के हम पढ़ा रहे हैं क्योंकि दिल नहीं मानता ये सब करने को, ठीक है। तो समझिए बात को, सबको टैग करना बिना सबके बारे में जाने सही नहीं है। या फिर आप इतनी ऊंचाई पे पहुंच गए कि छोटे लोग आपको दिखते नहीं, हम जैसे लोग तो हमें तो आप जानते भी नहीं होंगे। तो ऐसा नहीं है, जिस प्लेटफॉर्म पे आप पढ़ा चुके हैं पहले, उस प्लेटफॉर्म से भी जुड़ने का मेरा मौका रहा है, तो बहुत ऊपर भी आप नहीं है। हाँ, किस्मत किस्मत की बात है कि कौन कहाँ पर है, लेकिन इसको किसी और चीज़ से जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। ईश्वर करे आप आगे बढ़े, ईश्वर करे सब आगे बढ़े, ईश्वर करे जो भी यूट्यूब पे सपना लेकर आए कि वो अपने पढ़ाने की क्वालिटी से आगे बढ़ेगा, एक यूट्यूबर बनेगा, एक ऑनलाइन एजुकेटर बनेगा। भगवान करे सबकी इच्छा पूरी हो, सब इसमें सफल हो और सब अच्छा कंटेंट दे और बच्चों को अच्छा पढ़ाए। बच्चा जिसे भी फॉलो करे उसे वहाँ से अच्छी चीज़ सीखने को मिले, ठीक है। तो ये fraud व्रॉड बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है सर। और and according to respected Gagan sir, education कभी फ्री नहीं हो सकती, याद रखिएगा। उनका स्टेटमेंट है कि शिक्षा कभी फ्री नहीं हो सकती, अगर फ्री होती है तो वो fraud है। वाह, आपका कहना है कि एजुकेशन कभी फ्री नहीं हो सकती, मतलब कि वो इतने सारे लोग जो ये दलील देते हैं कि भारत में शिक्षा मुफ्त होनी चाहिए, ठीक है, या फिर जो गरीब तबके के लोग हैं उनके लिए शिक्षा मुफ्त होनी चाहिए, जिसके लिए एक लड़ाई चल रही है, जिसके लिए एक सोच चल रही है कि आने वाले भविष्य में भारत में ये चीज़ पूरी तरीके से लागू हो जाए, शिक्षा को फ्री बनाया जाए, वो सब गलत है, क्योंकि आपके हिसाब से तो एजुकेशन कभी फ्री हो ही नहीं सकती। तो मेरा कहना है ना कि सर आप एक बार ये चीज़ एक बार कह दीजिए, इस सापेक्ष में भी कह दीजिए कि एजुकेशन कभी फ्री नहीं हो सकती, तो आप लोग ये सपना देखना छोड़ दीजिए कि गरीब तबके के लोग के लिए या फिर जो आर्थिक स्थिति जिनकी खराब है उनके लिए शिक्षा कभी मुफ्त नहीं हो सकती। मतलब महान है आपकी सोच सर। मैं आपसे कभी मिली नहीं हूँ, मैं आपको जानती भी नहीं हूँ और ऐसी कोई इच्छा भी नहीं है विशेष, लेकिन आपके इन वाक्यों ने मुझे बहुत ज़्यादा मतलब चौंका दिया है। आप इतने बड़े टीचर हो के कैसे कह सकते हैं, मुझे बस इसका दुख है, इसका अफसोस है। और हम यही चाहेंगे कि समझ जाइए, और अभी भी आपको अगर एहसास हो कि आपने गलत बोला है तो प्लीज़, इतने सारे video आप बना रहे हैं काउंटर करने के लिए लोगों को, एक video इस पर भी बना दीजिए कि हाँ मैंने एक शब्द गलत बोला, मैंने ये गलत बोला कि सारे टीचर जो फ्री में पढ़ाते हैं वो fraud हैं। पॉइंट टू बी नोटेड, सारे टीचर आपने बोला था, कुछ हो सकते हैं, सारे नहीं होते।
और पॉइंट 2 जो आपने गलत बोला कि शिक्षा कभी भी मुफ्त नहीं हो सकती, तो इसका मतलब कि शिक्षा का मतलब शिक्षा है, हर लेवल की शिक्षा है, तो आपके हिसाब से गरीब हो अमीर हो सबको वही पैसा दे के पढ़ना ही चाहिए या पैसा दे के पढ़ना ही चाहिए। मतलब जो सरकार प्रयास कर रही है फ्री एजुकेशन का वो बेवकूफ़ है। आप ज़रा ये भी सरकार को बता दीजिए। तो मेरी बस ये इच्छा है कि आप इतने सारे video बना रहे हैं, एक video बना के आप ये भी कर दीजिए। और एक और शब्द आपका था कि लोग फेमस होने के लिए आपकी बात को लेके video बना रहे हैं, कर रहे होंगे कुछ लोग, मुझे नहीं पता, लेकिन सर हम उनमें से एक नहीं है। हम फेमस होने के लिए वीडियो नहीं बना रहे कि आपका वीडियो, और मुझे नहीं लगता कि आप कोई इतनी बड़ी पर्सनैलिटी है कि आपको थंबनेल पे लगा के हम फेमस हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपकी जो बात है उसका जवाब देने के लिए हम ये video बना रहे हैं और मेरी बहुत इच्छा है कि आप तक ये video बस पहुंच जाए। अगर इस video का एक व्यू हो केवल और वो आपका हो तो मेरा लक्ष्य पूरा हो गया। ठीक है सर, धन्यवाद।